Hello hello everyone, G M G M इस टाइम पे सुबह के सात बज रहे हैं एंड मैं आज एक्चुअली टाइम पे उठा हूँ क्योंकि कल काफ़ी सारे लोग मेरा मजाक उड़ाते थे कि दस बजे थोड़ी टाइम पे होता है। तो जल्दी से देखते हैं सुबह की मॉर्निंग अपडेट, ठीक है। मैं दिन में शायद दूसरी बनाऊंगा, तो मैंने कहा एक बार जल्दी से बना लेते हैं सिंस इतनी सुबह मेरे पास कुछ काम नहीं है। तो let's look at the screen and देखते हैं मार्केट्स में क्या चल रहा है। सो स्टार्ट करते हैं bitcoin के फोर आवर चार्ट की साइड से। मैंने भी मार्केट में ज़्यादा देखा नहीं है, तो जो लोग हमारे टेलीग्राम पे उनको अपडेट मिल गया होगा कि हमने लॉन्ग यहाँ पे कैंसिल कर दिए थे। उसका रीज़न ये था कि हम एस पी एक्स के अपसाइड मूव एक्सपेक्ट करके चल रहे थे, लेकिन एस पी एक्स में अपसाइड मूव बहुत ही लेट आया। उस टाइम तक तो हम लोग सो गए थे, तो, तो मैंने यहाँ पे नहीं किया। आप लोगों को मैंने नौ बजे बोल दिया था that we are waiting for S P X to move up. यहाँ पे कोई अच्छा मूवमेंट हमें दिखा नहीं, पौने ग्यारह बजे तक हमने वेट किया, तो हमने उसके बाद लॉन्ग यहाँ पे कैंसिल कर दिए थे। Plus this is a very interesting chart जो मुझे आज दिखा। तो 2008 वर्सेस टुडे, यहाँ पे एक बड़ा फॉल आया था 2008 में। इसका मतलब कुछ खास है नहीं वैसे, लेकिन just an exciting new chart है। तो सबसे पहले तो हम एस पी एक्स का सपोर्ट यहाँ एक्सटेंड कर रहे हैं एंड यहाँ पे एस पी एक्स का है थर्टी एट ट्वेंटी से लेके थर्टी सेवन नाइन्टी फोर के बीच में सपोर्ट। एंड अभी भी there is going to be significant upside move before we crash hard down, but अब हम उस लॉन्ग का वेट नहीं कर रहे हैं क्योंकि उसके चक्कर में दो दिन यहाँ पे निकल चुके हैं ऑलरेडी। बाइनेंस की हालत और ख़राब होती हुई कल C Z C N B C पे आए थे एंड उसके अराउंड फिर यहाँ पे एक थ्रेड है जो मैं आपसे शेयर करूंगा जिसमें बाइनेंस को लेके काफ़ी ज़्यादा रेड फ्लैग यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। I know काफ़ी सारे लोग you know swear by Binance, but यहाँ पे आप लोगों को स्टूपिड नहीं होना है। बाइनेंस का फैन बॉय बन के आपको पर्सनली कुछ गेन करने को नहीं मिलेगा। सिमिलरली शिबा इनू का फैन बॉय बन के मेरे को गाली देने से भी लोगों को कुछ नहीं मिलता। Shiba Inu is still ninety percent down. तो बाइनेंस का फैन बॉय मत बनो। Don't keep your funds on any centralize exchanges. चाहे बाइनेंस बैंकरप्ट हो जाए या चाहे बैंकरप्ट ना हो, आपको यहाँ पे अपना फंड अपने पास सेफ रखना है। केवल ट्रेडिंग के लिए या फिर बाइंग के लिए थोड़ा सा फंड निकाला करो अपने खुद के वॉलेट से, उससे ट्रेड या बाय किया करो एंड वापस ट्रांसफर कर लिया करो फंड, ठीक है। यहाँ पे मैं खुद इस तरीके से मैनेज करता हूँ and you should also manage like this. तो यहाँ पे एक बार इस थ्रेड को पढ़ते हैं। सबसे पहले तो बाइनेंस ने अपना प्रूफ ऑफ रिजर्व यहाँ पे रिलीज किया था एंड जिस ग्रुप ने उस प्रूफ ऑफ रिजर्व को प्रिपेयर किया था वो माजराज ग्रुप ने डिलीट कर दिया है वो प्रूफ ऑफ रिजर्व एंड उनको किसी ने इतना डरा दिया है कि अब वो बाइनेंस एंड किसी भी क्रिप्टो क्लाइंट के साथ अब काम नहीं कर रहे हैं। इसके बाद बात करते हैं एफ टी एक्स के स्टेक की। तो सी जेड का एफ टी एक्स का स्टेक वाज 500 मिलियन डॉलर्स, जो कि उन्होंने ट्वीट किया था हमारे पास इतने एफ टी टी टोकन है। अब उन्होंने वो बेचे नहीं तो आधा बिलियन डॉलर्स का लॉस तो वहाँ डायरेक्टली इनको हो गया है and that was 2.1 billion dollars F T T token जो कि अब वर्थलेस है। तो मतलब 2.1 बिलियन डॉलर्स का वो रियलाइज लॉस है and half a billion dollars वो पिछले एक दो महीने पहले ही था, तो काफी बड़ा झटका यहाँ पे लगा है इनको। एंड अकॉर्डिंग टू हर, जो कि एक सी एफ ए है, there can be a chance कि Binance might have to pay 2.1 Billion dollars back to FTX victim. Will see about that. I think ये ये ट्रू नहीं होगा। इसके बाद सी एन बी सी पे आए थे सी जेड। तो इस इंटरव्यू की समरी हम बेसिकली डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले तो सी एन बी सी के एंकर ने इनसे पूछा कि अगर एफ टी एक्स का 2.1 बिलियन डॉलर्स इनको देना पड़ा तो कैन दे डू इट. तो उसमें सी जेड बोलते हैं कि yes we are financially stable, हम इसको कर सकते हैं। इसके बाद उन्होंने बात करी कि आप लोगों ने प्रूफ ऑफ रिजर्व्स तो रिलीज करे थे लेकिन आपने लायबिलिटीज वहाँ पे रिलीज नहीं करी थी। तो उन्होंने बोला था we were working with the firm, जब उन्होंने क्विट कर दिया। एंड अब एंकर पूछता है कि आप बिग फोर फर्म्स जो है Deloitte, E Y, K P M G and P W C, उनसे क्यों नहीं ऑडिट करवा रहे हो? तो सी जेड बोलते हैं कि उन लोगों को क्रिप्टो एक्सचेंज ऑडिट करना नहीं आता है। तो ये थोड़ा बहुत डाउटफुल यहाँ पे लग रहा है। एंड सी जेड की body language in this video is also not that great. मैं इसको रीट्वीट कर लेता हूँ, जिसको देखना होगा they can check it out. This is overall जो इन्होंने यहाँ पे शेयर किया है। तो बी एन बी का प्राइस ये रिफ्लेक्ट कर रहा है। ओवरऑल आप देख सकते हो कि बी एन बी का प्राइस जब से फट स्टार्ट हुई है तो टू हंड्रेड एटी डॉलर से टू हंड्रेड ट्वेंटी सेवन डॉलर्स तक आ गया है। वी डिड शॉर्ट इट काफ़ी टाइम तक, कल भी हमने इसको शॉर्ट किया था। फिलहाल यहाँ पे रिस्क थोड़ा इंक्रीज हो गया क्योंकि ऑलरेडी काफ़ी गिर चुका है। तो मेरे हिसाब से Ethereum, Matic, these are better options for short. Matic तो ऑलमोस्ट डिस्ट्रॉय हो गया है, जीरो पॉइंट सेवन नाइन पे आ गया है। तो these are, these look like better options to short. बात करते हैं बाइंग की, तो अब मैं अपनी एस आई पी दोबारा स्टार्ट कर रहा हूँ। मैंने अपनी एस आई पी बंद कर दी थी जैसे ही सेवनटीन थाउजेंड के ऊपर bitcoin चला गया था। तो I will be picking up some Matic, Ethereum and Bitcoin in my S I P. Binance को मैं अभी टच नहीं करूंगा जब तक वो दो सौ डॉलर के नीचे नहीं आ जाता। And we can also see one interesting thing happening here that Binance अपने टॉप से यहाँ पे डाउन है अब फाइनली सिक्सटी सेवन परसेंट। एंड अगर हम इसको कंपेयर करते हैं bitcoin को फ्रॉम इट्स टॉप, तो bitcoin is down around seventy five percent. तो bitcoin जो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट करेंसी है वो बाइनेंस कॉइन से ज़्यादा गिरी है। तो this is a big red flag and I think इसके कारण यहाँ पे बाइनेंस का प्राइस जो है सी जेड ने मैनिपुलेट करके रखा था एंड अब जब विड्रॉल्स हो रहे हैं तो बाइनेंस का प्राइस गिर रहा है। तो that is the clear reason and I think हमें टू हंड्रेड डॉलर्स के नीचे B N B coin should be there soon. लेकिन you know B N B को शॉर्ट करना थोड़ा रिस्की होता है, तो do it at your own risk. Although it looks like a good tempting short, but बीच बीच में अपसाइड मूव आएगा जो आपको थोड़ा सा हिला सकता है, तो उसका थोड़ा सा ध्यान रखना, लेवरेज थोड़ा कंट्रोल में रखना है। तो यहाँ पे छोटा सा अपसाइड मूव हमें देखने को मिल सकता है, लेकिन ओवरऑल ट्रेंड जो है नीचे ही रहेगा। And I am expecting it to stay down January, mid January and तक, बिकॉज मैंने आपसे पहले ही बात करी कि दिसंबर के एंड में क्या होता है, टैक्सेस फाइल होते हैं यूएस में एंड काफ़ी सारे लोग अपने लॉसेस बुक करते हैं ताकि वो टैक्स रिटर्न्स में उसको क्लेम कर सके। एंड लॉसेस बुक करने के लिए वो अपने अंडर परफॉर्मिंग एसेट्स को बेचते हैं। तो इट्स स्टैंडर्ड प्रैक्टिस एंड इसके लिए, इसके कारण मैं पिछले तीन चार साल से देख रहा हूँ कि हमेशा दिसंबर एंड के टाइम पे जो है मार्केट्स यहाँ पे गिरते हैं। पिछले तीन चार साल से मैं इसे फंस रहा था, बट इस बार मैं नहीं फंसा, मैंने अपने स्टॉक्स पहले ही बेच के रख दिए थे एंड मैं आप लोगों को दो हफ्ते से बोल रहा था। तो hopefully you guys are safe out there. कुछ चेंज आता है एनालिसिस में तो I will make an updated video at around three four P M. बाकी make sure to like the video and subscribe to the channel. और अगर आपको सात बजे का सुबह का टाइम अच्छा लगता है तो लाइक कर दो। I will try to wake up. I am just kidding. Bye bye.
बजे रिपीट पे ये बीट गोरी पैग खींचे नीट लफ्ज मेरे हथियार पहली चोट में के सीन जैसे गिलटीन रगो मैं बैर निकोटीन नशीला।